दोस्ती। यह पाठ वान्या और उसकी मौसी की कहानी है। वान्या की मौसी को मुर्गियाँ पालने का शौक है। वह उनका पूरा पूरा ध्यान रखती हैं। वान्या भी उनमें हिल मिल जाता है। इस कहानी के द्वारा यह बताया गया है कि पशु पक्षी भी प्यार और नाराज़गी को समझते हैं। यदि किसी पक्षी या जानवर को पाला जाए तो उनकी देखभाल के लिए कैसी कैसी सावधानियाँ बरतनी होती हैं। वानिया की नाना गाँव में रहते हैं। वहाँ उसकी श्वेता मौसी भी है। गर्मियों की छुट्टियों में वानिया अपने नाना के गाँव गया था। अभी बहुत सुबह थी। उजाला फैल चुका था, पर धूप नहीं निकली थी। सब लोग उठ चुके थे। ठंडी ठंडी हवा बह रही थी। पेड़ों पर तरह तरह के पक्षी चहक रहे थे। नानी ने वान्या को पीने को दूध दिया। नाना और मौसी को चाय दी। चाय पीते हुए श्वेता मौसी ने वान्या से कहा, दूध पीकर मेरे साथ मैदान में चलना, चूजों को दाना खिलाना है, वे भी भूखे होंगे। चाय पीकर श्वेता मौसी ने एक डलिया में बाजरे और गेहूँ के दाने ले लिए। वान्या भी दूध पी चुका था, वह भी मौसी के साथ बाहर आ गया। श्वेता मौसी रोज चूजों को दाना खिलाती हैं, दड़बे की सफ़ाई करती हैं और अंदर रखे बर्तन का पानी बदल देती हैं। दड़बा लकड़ी और जाली का बना है। सर्दी बरसात में दड़बे का तापमान ठीक रखने के लिए अंदर एक बल्ब लगा है। ढकने के लिए एक तिरपाल भी है। चूजों को बिल्लियों से बचाने के लिए जबरा और शेरा पहरेदारी करते हैं। दड़बे के पास श्वेता मौसी के पहुँचते ही सभी चूजे चींची करने लगे और जाली के पास इकट्ठे हो गए। वे मौसी को पहचानते हैं। सिर्फ़ एक चूजा जाली के पास नहीं आया। वह पीछे की तरफ़ कोने में बैठा रहा। वह दूसरे चूजों से बड़ा और तगड़ा था। मौसी ने बताया, बड़ा वाला चूजा बहुत बदमाश है। बाकी सब चूजों से लड़ता रहता है। ये सब उसकी शिकायत कर रहे हैं, इसीलिए वह पीछे बैठा हुआ है।
तो क्या बाकी सब उससे डरते हैं?
नहीं तो जब वह ज़्यादा शैतानी करता है तो उसकी पिटाई कर देते हैं। लगता है आज भी उसकी पिटाई हुई है, इसलिए वह नाराज़ है। वानिया ने देखा, बड़ा वाला चूजा सचमुच कुछ नाराज़ सा लग रहा था। श्वेता मौसी ने दड़बे का दरवाज़ा खोला।
सभी चूजे बाहर निकलने के लिए एक दूसरे को धकियाने लगे। मौसी ने डांटा, ए, बदमाशी नहीं एक एक कर बाहर आओ। सभी चूजे सहम कर थोड़ा पीछे हट गए। यह देखकर वान्या को बहुत मज़ा आया और वह हंस दिया। मौसी एक एक चूजे को बाहर निकालने लगी। चार पाँच चूजों को उन्होंने बाहर निकाला होगा कि बाकी अपने आप निकलने लगे। जब सब चूजे बाहर निकल आए, तब भी बड़ा वाला चूजा अंदर ही बैठा रहा। यह देखकर वान्या ने श्वेता मौसी से पूछा,
आज यह बाहर नहीं आएगा?
अपने आप नहीं आएगा, पहले इसे मनाना पड़ेगा और तब निकालना पड़ेगा। उन्होंने दड़बे में हाथ डालकर उस चूजे को बाहर निकालकर सहलाया, फिर समझाया, तुम क्यों शैतानी करते हो? शैतानी करोगे तो मार खाओगे ही, इसलिए अब शैतानी मत करना। चलो गुस्सा छोड़ो और दाना खाओ। मौसी ने अपने हाथ से उस चूजे को दाने खिलाए, तब जाकर उसकी नाराज़गी दूर हुई। लेकिन जैसे ही श्वेता मौसी ने उसे ज़मीन पर रखा, उसने दूसरे चूजों को दौड़ाना शुरू कर दिया। मौसी ने दाने की डलिया देते हुए वान्या से कहा, तुम जरा इन्हें दाने खिलाना, तब तक मैं दड़बे की सफ़ाई कर दूँ। वान्या ने डलिया ले ली। मौसी दड़बा साफ़ करने लगी और वान्या चूजों को दाना खिलाने लगा। उसने देखा कि वह जब भी ज़मीन पर दाना डालता है, सबको पीछे धकेल कर बड़ा वाला चूजा सबसे पहले लपकता है। उसे लगा कि बड़ा वाला चूजा सचमुच बहुत शरारती है। अब वान्या ने दानों को अपनी हथेली में ही रखा। पहले तो सब चूजे थोड़ा हिचकिचाए, लेकिन जब उन्होंने देखा कि दाने ज़मीन पर नहीं रखे जा रहे हैं तो वे वान्या की हथेली से ही दाने चुगने लगे। बड़े वाले चूजे ने लपकने की कोशिश की। वान्या ने हथेली बंद करके उसके सामने से हटा ली। बेचारा चूजा मायूस होकर रह गया। आखिर वान्या को उस पर दया आ गई। वान्या ने उसके लिए कुछ दाने अलग से ज़मीन पर रख दिए। बड़े वाले चूजे ने इन दानों पर दूसरे चूजों को नहीं आने दिया। जब वह अपने दाने खाने लगा, तब वान्या ने दूसरे चूजों को अपने हाथ से दाना खिलाया। थोड़ी देर में मौसी ने दड़बे की सफ़ाई पूरी कर ली और बर्तन का पानी बदल दिया। मैदान में धूप आ गई थी। मौसी ने चूजों को घेर कर दड़बे के अंदर किया और दरवाज़ा बंद करके उसमें ताला लगा दिया।
धीरे धीरे वानिया की CHOOJON SE DOSTI हो गई। अब वह हर रोज उन्हें दाने खिलाने लगा। बड़ा वाला चूजा भी उससे खूब हिल मिल गया। छुट्टियाँ खत्म होते ही वानिया नाना के गाँव और चूजों की यादें लेकर दिल्ली लौट आया और पढ़ाई लिखाई में जुट गया। लेखक अजय श्रीवास्तव।